Hello everyone, welcome back to ssc mathon SSC CGL previous year का क्वेश्चन सीरीज चल रहा है। ये कब आया था सर? ये SSC CGL 0808 2017 shift 3 के पेपर है ये। चलिए देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। Which of the fraction is largest among, तो ये हमें थोड़ा सा ढूंढना पड़ेगा कि कौन सा वाला फ्रैक्शन लार्जेस्ट है। देखो सर, एक चीज़ होता है कि आप गैप चेक कर लो। सर गैप चेक करते हैं तो 108 108 गैप आ रहा है। दूसरे में गैप चेक करते हैं तो कितना आता है सर, 113 आ रहा है गैप। तीसरे में गैप चेक करो तो कितना आता है, 3 2 5 1 2 3 आता है, तो 132 आता है। अच्छा 122 आता है, ठीक है। तो एक चीज़, अच्छा 132 ही आता है, 132 आता है। और फिर तीसरे में चेक करो तो 7 से कितना हो रहा है सर, 7 3 10 और 1 आ गया, 2 मतलब 4, एक सौ वन फोर्टी थ्री आ रहा है। तो हम लोग ऐसा नहीं बोल सकते कि ऐसा हो रहा है मतलब सही है। देखो 13 से 7 बढ़ा, ये नीचे 7 बढ़ा, ऊपर 2 बढ़ा, और 20 से 15, यहाँ से कितना बढ़ा सर, 15 बढ़ा, 22 25 बढ़ा, और ऊपर कितना हो रहा है, 7 5 12, 7 6 13, 6 बढ़ा। तो ये किसी तरीके से नॉर्मली फ्रैक्शन में नहीं कर पाएंगे। तो सबसे लार्जेस्ट कैसे निकाले, या तो पॉइंट के तरह से निकाल लो या फिर गुना करके निकाल लो। देखो 12 5 कितना होता है सर, बारह पाँच, बारह पाँच साठ होता है तो 600, और सात एक सौ तेरह कितना होता है सर, लगभग लगभग 700 के आसपास। तो ये वाला फ्रैक्शन बड़ा है, ठीक है। ध्यान से देखो हम लोग क्या किए सर, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर रहा है, ठीक है। तो कौन सा वाला सर, पाँच बटा एक सौ तेरह और है सात बटा एक सौ बीस, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच इंटू एक सौ बीस और एक सौ तेरह इंटू सात कर रहा है, तो ये सात सौ के आसपास आ जा रहा है, तो ये सबसे बड़ा है। अब देखो ध्यान से, सात से चौदह गुना और सात तेरह, तेरह से बारह गुना कौन सा बड़ा हो जाएगा सर, तेरह से बारह गुना बड़ा हो जाएगा, तो तेरह बटा एक सौ, तेरह बटा एक सौ पैंतालीस ये बड़ा हो गया। अब देखो ध्यान से, इन दोनों में से, इन दोनों में से देखो सर तेरह इंटू सोलह गुना और सत्रह इंटू चौदह गुना, सर सत्रह इंटू चौदह गुना बड़ा होता है। अब ध्यान से कैसे हो जाएगा सर, सर तेरह इंटू सोलह करते हैं तो कितना होता है, सोलह तीन अड़तालीस, आठ कैरी फॉरवर्ड चार, सोलह एकम सोलह, चार बीस, तो दो सौ आठ होता है। अच्छा एक सौ वन फोर्टी फाइव इंटू सत्रह गुना करेंगे तो सर फोर्टीन इंटू सत्रह करते हैं तो सात चौके अट्ठाईस, आठ कैरी फॉरवर्ड दो, सात एकम सात दो नौ, तो चार एक, तो कितना आता है आठ, और नौ चार तेरह, कैरी फॉरवर्ड वन, तो दो सौ अड़तीस। और पाँच भी अभी है, हमने पाँच भी नहीं लिया फिर भी, ठीक है। तो सबसे बड़ा वाला फ्रैक्शन कौन सा है, सत्रह upon one sixty, option number four is the correct answer, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। अच्छा एक चीज़ इस क्वेश्चन में एक बार एक बार और भी आप दूसरे तरीके से भी ट्राई कर सकते हो, कैसे, ध्यान से सुनो, ठीक है। ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने का जरूरत भी नहीं था, हर एक में ना हम लोग दस गुना कर देते हैं तो कितना होता है sir, fifty upon one one three, seventy upon one twenty, one thirty upon one forty, one seventy upon one sixty. देखो से एकदम क्रिस्टल क्लियर हो गया कि ये एक से बड़ा है, बाकी सब एक से छोटा है। हमने दस गुना कर दिया, मतलब पॉइंट वन के आस बड़ा वाला कौन सा फ्रैक्शन है, यही बड़ा है, सबसे बड़ा है चार नंबर वाला, ठीक है। ये भी तरीका होता है कि ऊपर ऊपर खाली दस से गुना कर दो सब फ्रैक्शन में और चेक कर लो, फिर दस से डिवाइड कर दो, ठीक है सर। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
Nirmit can do two third of the job in eighteen days. Kashish is twice as efficient as Nirmit. In how many days will Kashish complete the job? अब देखो दो बटा तीन करते हैं निर-, निर्मित कितना दिन में सर, दो बटा तीन करता है अठारह दिन में, एक पार्ट करेंगे कितना दिन में, इंटू थ्री बटा टू, तो दो छक्के अठारह, छः तीन, छः तीन अठारह, दो नौ अठारह होता है सर, नौ तीन सत्ताईस, गलत कर दिया, नौ तीन सत्ताईस। अब ध्यान से देखो Kashish is twice as efficient, मतलब इनसे ट्वाइस एफिशिएंट मतलब दिन कितना हो जाएगा, इसका आधा हो जाएगा, तो बटा टू, तो ट्वेंटी सेवन बटा two, option number two is the correct answer. ठीक है सर, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। चालीस men took a dip in a pool thirty metre long and twenty five metre broad. If the average water displaced by a man is five metre cube, ये मीटर क्यूब दिया हुआ है, five metre cube, what will be the rise in the water level of the pool. ठीक है, तो एक मैन के द्वारा डिस्प्लेस किया गया है पानी कितना, पाँच मीटर क्यूब, तो चालीस मैन के द्वारा डिस्प्लेस कितना होता है सर, चालीस इंटू पाँच, पाँच चौके बीस, तो दो सौ मीटर क्यूब पानी डिस्प्लेस हो रहा है। इनका वॉल्यूम कितना हो जाएगा सर, सर हम लोग पकड़ लेते हैं एच हाइट उठ जाएगा, तो H into thirty into twenty five, तो यहाँ से काट लेते, काट दिए तो पच्चीस, पाँच पचम पच्चीस, पाँच चौके बीस, तो चार बटा पाँच तीन पंद्रह हो जा रहा है आपका आंसर। अब चार बटा पंद्रह मतलब सर कितना रेज हो रहा है सर, ध्यान से देखो सर, पाँच मीटर क्यूब करके पानी उठा रहा था चालीस मैन ने, ठीक है, तो कितना हुआ सर, दो सौ मीटर क्यूब हुआ था। हमें ये डेटा कितना दिया हुआ था सर, मीटर में ही दिया हुआ था, तो किसमें निकालना है सर, इन सेंटीमीटर निकालना है, तो इसको सौ से गुना कर दो, खत्म कहानी। तो पाँच तीन पंद्रह, पाँच दूना दस, तो बीस, तो चार दूना अस्सी, अस्सी अपन तीन मतलब सर तीन दूना छः, तीन छः अठारह, छब्बीस दशमलव छः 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 करके चलता जाएगा। ऑप्शन नंबर टू। ये यूनिट को अगर नहीं देख के आप आंसर ढूंढने जाओगे तो दिक्कत कर लोगे, ठीक है। ये Ssc CGL का फंडा है, सीजीएल बोलो, CPO बोलो, CHSL में भी क्वेश्चन इससे तगड़ा आता है। क्यों तगड़ा आता है? क्योंकि आपको एनालिसिस करके आपको इंस्पेक्टर बनना है, तो आपको एनालिसिस करके लेंगे ना, इसीलिए इस तरीके के क्वेश्चन दिया हुआ रहता है, ताकि आपको ये छोटा वाला चीज़ मिस हो जाए, या फिर यहाँ पे कितना सेमी में ये वाला मिस हो जाए। जब मिस हो जाएगा फिर आपका सिलेक्शन भी मिस हो जाएगा। तो ध्यान लगाओ, ध्यान से करो, यहाँ पे प्रैक्टिस ध्यान से करोगे तो एग्जाम हॉल में भी जाके ध्यान से प्रैक्टिस कर पाओगे, ठीक है सर। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। ये जो क्वेश्चन दिया हुआ है ये क्वेश्चन थोड़ा सा पेचीदा दिया हुआ है। An article is listed for rupees two three seven five, a man purchased it at two successive discount fifty percent and twenty five percent and spends rupees one sixty five on repairing the article. If he sells the article at a profit of six twenty, sixty two point five percent, what is the selling price of the article? ठीक है, देखो कितना सारा स्टेप दे दिया। आप ऐसे नहीं कर सकते सभी परसेंटेज को गुना कर लो फिर से हो जाएगा। अब पचास और पच्चीस का कितना होता है सर, पैंसठ दशमलव पाँच ही होता है सक्सेसिव डिस्काउंट। पचास प्लस पच्चीस माइनस पचास इंटू पच्चीस अपन सौ, पच्चीस अपन सौ, तो पचास दूना पच्चीस होता है, तो दो से पच्चीस दूना तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव यहाँ से हटाएंगे तो बारह दशमलव पाँच ही बचा रहेगा, तो पचास प्लस बारह दशमलव पाँच मतलब बासठ दशमलव पाँच। अब देखो sir two three seven five बासठ दशमलव पाँच मतलब सर बारह दशमलव पाँच के पाँच गुना, अब देखो पाँच बारह साठ होता है, पाँच पाँच पच्चीस, अब ये बारह दशमलव पाँच मतलब एक बटा आठ, ध्यान से देखना, तो बासठ दशमलव पाँच मतलब पाँच बटा आठ, तो इसका प्राइस कितना हो जाएगा सर, तीन बटा आठ गुना करेंगे तो हो जाएगा। तो यहाँ से इसके साथ कितना जोड़ना है सर, एक सौ पैंसठ जोड़ना है। ध्यान से देखो एक सौ पैंसठ क्या कॉमन चल जाएगा, देख लेते हैं sir two three seven five से एक सौ पैंसठ कॉमन चल जाएगा। देखो सर पाँच तीन पंद्रह, पाँच तीन पंद्रह, पाँच से पाँच चौके बीस और तीन, पाँच सात पैंतीस, पाँच पाँच पच्चीस, तो तीन ग्यारह तैंतीस, तो तीन एकम तीन, तीन तीन पाँच पंद्रह, तीन आठ चौबीस होता है, एक सौ अट्ठावन हो रहा है तो नहीं हो रहा है, ठीक है, नहीं ऐसा नहीं करते, नॉर्मली सोच लेते हैं, आठ से काटेंगे तीन से गुना कर देते, तीन दूना छः, तीन पाँच पंद्रह, कैरी फॉरवर्ड वन, सात तीन इक्कीस एकम बाईस, दो कैरी फॉरवर्ड दो, तीन तीन नौ दो ग्यारह, कैरी फॉरवर्ड वन, तीन दूना छः एकम सात, तो seven one two five upon eight आ रहा है। तो आठ से कर काटेंगे तो कितना होता है सर, आठ नौ बहत्तर होता है, आठ आठ चौंसठ, ठीक है, तो आठ आठ चौंसठ आ गया, और कितना आएगा चौंसठ छः सत्तर, सात हो रहा है, आठ नौ बहत्तर, तो नौ आ रहा है, जीरो आ रहा है, दशमलव आठ छः अड़तालीस, तो एट नाइन्टी पॉइंट सिक्स हम लोग ले लेते हैं, बाकी नहीं लेते हैं डेटा, ठीक है। लगभग लगभग आसपास क्या है सर, ये दोनों लगभग लगभग आसपास one four six seven point six, one four six seven point six, ये दोनों आंसर तो एक ही दिया हुआ है, तो ये डेटा थोड़ा सा भूल है, ठीक है, देख लेते हैं। एट नाइन्टी पॉइंट सिक्स और वन सिक्सटी फाइव जोड़ लेते हैं तो कितना आता है, पाँच पाँच और नौ छः पंद्रह, कैरी फॉरवर्ड वन, आठ एकम नौ एकम दस, तो वन जीरो फाइव फाइव आ रहा है, ठीक है। तो one zero five five point six something आया था, तो वन जीरो फाइव सिक्स लेके हम लोग चलते हैं, ध्यान से देखना, वन जीरो फाइव सिक्स लेके हम लोग चलते हैं, वन जीरो फाइव सिक्स आ गया, इनटू इसके ऊपर इंक्रीमेंट कितना लगाना है सर, बासठ दशमलव पाँच प्रतिशत, इसका मतलब क्या होता है सर, पाँच बटा आठ होता है, तो मतलब तेरह बटा आठ हो जाएगा फाइनल प्रोडक्ट का वैल्यू। तो आठ से काटते हैं, आठ एकम आठ, नौ दस, आठ चौके चौबीस, आठ दूना सोलह, तो एक सौ बासठ इंटू तेरह करेंगे तो कितना आ जाएगा sir, one two six zero, one six two zero, और तीन से तीन दूना छः, छः तीन अठारह, कैरी फॉरवर्ड वन, तीन एकम तीन एकम चार, ठीक है। तो यहाँ से छः आठ दो दस, कैरी फॉरवर्ड वन, छः चार दस एकम, छः चार दस एकम ग्यारह, कैरी फॉरवर्ड वन, वन आ गया, तो इक्कीस सौ छः रुपये आ जा रहा है। हमने क्या सही किए, ध्यान से देखो, तीन दूना छः, छः तीन अठारह, कैरी फॉरवर्ड वन, तीन एकम तीन एकम चार, ठीक है, तो सोलह सौ बीस, इधर कितना आया था सर आपका प्राइस वन जीरो फाइव सिक्स कर लिए, तो वन जीरो फाइव सिक्स आठ एकम आठ, नौ दस, आठ छः के, ओ हो हो सॉरी सॉरी सॉरी, आठ एकम आठ, नौ दस, आठ तीन चौबीस, एक पाँच, तो आठ दूना सोलह, एक सौ बत्तीस इंटू तेरह करेंगे तो वन थ्री टू जीरो, और तीन तिया इधर हो रहा है आपका, तीन दूना छः, तीन तिया नौ, तीन एकम तीन, ठीक है। तो जोड़ते हैं तो कितना होता है छः नौ दो ग्यारह, कैरी फॉरवर्ड वन, तीन दो छः एक सात, तो सत्रह सौ सोलह, सत्रह सौ सोलह मतलब सत्रह सौ यहाँ पे बढ़ा लिए थे हमने, थोड़ा सा कम कर देते तो सत्रह सौ पंद्रह दशमलव something, option number three is the correct answer, ठीक है। यहाँ पे कैलकुलेशन में मेरे से गलती हुआ था, आप चेक कर लेना, आप सही से करना।
कोशिश करना कि डेटा को थोड़ा सा मैनिपुलेट किया जाए कि ताकि आपको कट जाए। हमें ये आठ याद रह गया था कि बासठ दशमलव पाँच मतलब आठ रहेगा ही रहेगा, तो हमें किसी भी तरीके से आठ से डिविजिबल के तरफ लेके चलना है। तो वन जीरो फाइव सिक्स के आठ से डिविजिबल है, हाँ सर आठ से डिविजिबल है, तो कर लिए ख़त्म। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। The length, breadth and height of a cuboid are in the ratio of nineteen is to eleven is to thirteen. If the length is thirty centimeter more than the height, then what is the volume of its cuboid? अब देखो sir thirty centimetre more than the height, तो यहाँ से रेशियो किसका है सर, लेंथ का दिया हुआ है उन्नीस इस टू ग्यारह इस टू तेरह, ठीक है ग्यारह इस टू तेरह। अब देखो हाइट किससे ज़्यादा है, लेंथ is more, length उन्नीस और तेरह में से गैप कितना है सर, छः गैप है, उन्नीस और तेरह में गैप कितना है, छः है, तो छः रेशियो का वैल्यू तीस दिया हुआ है, मतलब हर एक रेशियो का वैल्यू पाँच होगा। हमें वॉल्यूम निकालना है तो वॉल्यूम कितना हो जाएगा सर, उन्नीस इंटू ग्यारह इंटू तेरह इंटू पाँच इंटू पाँच इंटू पाँच, क्या सही किए? हाँ सर सही कर लिए। अब गुना कर लेते हैं सर इसको, सर उन्नीस इंटू तेरह इंटू तेरह, इसको गुना करेंगे तो कितना आता है सर, उन्नीस और तेरह को गुना करता है सर, बीस और तेरह, तेरह दूना छब्बीस, दो सौ साठ माइनस तेरह कर लेता है तो कितना आता है सर, तीन और छः कितना हो रहा है, छः कम, अच्छा माइनस करना है ना, तो तीन सात दस और एक आ गया चार, तो टू फोर्टी सेवन आ रहा है, ठीक है। क्या किए सर, बीस और तेरह गुना किए, तेरह दूना छब्बीस, दो सौ साठ और एक तेरह हटाना है तो घटाए तो दो सौ सैंतालीस, टू फोर्टी सेवन आया। तो उन उनके साथ पाँच पाँच पच्चीस पाँच हम एक सौ पच्चीस गुना करते हैं, तो इसके साथ टू फोर्टी सेवन के साथ सौ गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, two four seven double zero. बीस गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा सर, चौबीस दूना अड़तालीस, सात दूना चौदह, तो फोर नाइन फोर जीरो। पाँच गुना करेंगे तो इसका आधा करके जीरो जीरो कर लो, आधा कर लो तो कितना होता है, दो एक कम दो, दो दूना चार, दो तीन छः, दो पाँच दस, ठीक है। तो इनको जोड़ लेते हैं तो ये आ गया पाँच चार तीन सात, नौ सात सोलह और दो अठारह, कैरी फॉरवर्ड वन, चार चार आठ एकम नौ एकम दस, जीरो कैरी फॉरवर्ड वन, और कितना हो रहा है थ्री, तो थ्री जीरो हमें आ रहा है three zero eight seven eight seven five. तो इनके साथ क्या बचा हुआ है सर, ग्यारह गुना करना है तो पाँच सात पाँच बारह कैरी फॉरवर्ड वन, तो दो पाँच लास्ट में आ रहा है, तो ये डेटा होगा option number four is the correct answer. ग्यारह से गुना करने का नियम क्या है सर, पाँच को निकालो पहले, उसके बाद आगे वाले से जोड़ो, सात पाँच बारह दो आ गया कैरी फॉरवर्ड वन, आठ सात कितना होता है, सात सात चौदह एकम पंद्रह और वन है सोलह कैरी फॉरवर्ड वन, आठ एकम आठ एकम नौ कैरी कैरी फॉरवर्ड जीरो, तो जीरो के साथ तीन कितना हो जाएगा तीन, और फिर तीन आएगा, तो three three nine six two five is the correct answer option number four. चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Average age of the team of a team having twelve player is twenty three year. If the age of the each is also include coach, sorry ये कोच होगा, क्या दिया हुआ है, हाँ कोच ही दिया हुआ है, is also include then the average age increased by two year, what is the age of the coach. ध्यान से देखो, बारह प्लेयर का एज क्या था, एवरेज तेईस था। अगर तेरहवें प्लेयर अगर उन लोगों का तेईस का एज का ही होता तो तेईस होता एवरेज, लेकिन हुआ कितना, दो इंक्रीज हो गया, तो तेरह जन का दो इंक्रीज हो रहा है मतलब प्लस तेरह दूना छब्बीस, तो बढ़ा कितना, छब्बीस बढ़ा, तेईस पहले था तो बढ़ गया कितना, छः तीन नौ उनचास, तो कोच का एज कितना होना चाहिए, उनचास साल। Option number three is the correct answer. ठीक है, समझ में आया? अगर नहीं आया तो फिर भी बोल रहा हूँ। देखो तेरहवें प्लेयर मतलब कोच अगर तेईस साल के होते तो एवरेज क्या होता, फिक्स्ड तेईस ही होता, लेकिन एवरेज दो साल बढ़ गया, मतलब कितना हुआ सर, तेरह जने का दो साल बढ़ा मतलब छब्बीस साल हो गया। अब तेरह दूना छब्बीस साल बढ़ गया तो तेईस से छब्बीस बढ़ा मतलब कोच के एज कितना हुआ, उनचास साल। ठीक है, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। An item is sold at two successive gains of 30% and 20%. If the final selling price is 31200, if the item of the item, what is the cost price of the item? अब अच्छा ठीक है, इसके ऊपर दो सक्सेसिव गेन्स लगाया गया है। अब देखो ध्यान से, तीस प्रतिशत का मतलब क्या होता है सर, तीन बटा दस। अब बीस प्रतिशत का मतलब क्या होता है सर, दो बटा दस। हम लोग नॉर्मली कैलकुलेशन भी कर सकते हैं और हम लोग सक्सेसिव का फॉर्मूला भी लगा सकते हैं। सक्सेसिव का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तीस प्लस बीस, गेन है माइनस नहीं होगा, तो तीस इंटू बीस अपॉन हंड्रेड, तो कितना होता है सर, जीरो जीरो कट गया, जीरो जीरो कट गया, तो पचास और छः छप्पन परसेंट। तो इसके किसी का छप्पन फिफ्टी सिक्स परसेंट इंक्रीमेंट होने के बाद तीन सौ बारह दशमलव जीरो जीरो आया, तीन सौ बारह रुप, तीन, तीन, एक, इकतीस हज़ार दो सौ रुपये आ गया। ठीक है, अब देखो किसी का एक अगर सपोज प्राइस एक्स था तो उसका एक सौ छप्पन अपॉन सौ करेंगे तब जाके आना चाहिए तीन सौ बारह जीरो जीरो, तो इसका दुगना है ना, हाँ सर दो सौ गुना है, तो दो सौ लिख लेते हैं यहाँ पे काट के, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा सर, बीस हज़ार इज द करेक्ट आंसर. कहाँ से आया, ऑप्शन नंबर टू से आया। क्या यहाँ पे जो, जो आपने चार्ट बनाया था उसका क्या करना था, दही डालना था? नहीं, देखो अचार भी नहीं डालना है, दही भी नहीं डालना है, समझो मेरी बात को। तीन बटा दस मतलब दस रुपये इंक्रीमेंट होने के बाद कितना होता था, तेरह, तो एक काम करता है दस इंटू दस ओरिजिनल प्राइस बढ़ के कितना हो गया, तेरह इंटू बारह। देखो दस से तेरह हो रहा था, अब दस से बारह हो रहा था, तो यहाँ से हमें तेरह इंटू बारह के वैल्यू बराबर दिया हुआ है तीन सौ बारह जीरो जीरो, तो दस इंटू दस का वैल्यू निकालना तो कितना होता, तीन सौ बारह जीरो जीरो इंटू दस इंटू दस अपॉन तेरह इंटू बारह, तो तेरह इंटू बारह कितना होता, बारह, बारह तीन, बारह तीन छत्तीस, कैरी फॉरवर्ड तीन, बारह एकम बारह तीन पंद्रह, एक सौ छप्पन, एक सौ छप्पन दूना तीन सौ बारह होता है। ठीक है, तो क्या हो गया सर, दो हज़ार इज़ द करेक्ट आंसर. यहाँ से भी दो हज़ार आ जा रहा है आपका, बीस हज़ार आ जा रहा है आपको। ठीक है, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
The number of trees in a town is one six one seven six four zero. If the number of the trees increased annually at a rate of five percent, मतलब वहाँ पे गांव के लोग, टाउन के लोग सारे पेड़ लगाते हैं, लेकिन यहाँ पे तो टाउन पे कोई पेड़ लगाता ही नहीं, सब लोग काटने पे तुला हुआ है। मेरे घर में आ जा रहा पेड़, मेरे घर में आ जा रहा पेड़, ठीक है। तो ध्यान से कोशिश करो पेड़ लगाओ, क्योंकि अभी ऑक्सीजन का कितना घाटा हो रहा है आपको दिख रहा है, ठीक है। तो 17640 है number of the trees in a town, तो increase annually at a rate of 5%। How many trees were there 2 years ago? तो 2 साल पहले अगर इंक्रीज हो रहा है 5% के हिसाब से, मतलब सौ, 100 अगर ट्री था तो एक साल में 105 हो जाता है, फिर दूसरे साल 100 था तो एक दूसरे साल में 105 हो जाता है। तो काटने का कोशिश करता है, पाँच दूना दस, इक्कीस, इधर हो रहा है 20, फिर 21, फिर 20, ठीक है। तो 20 20 400 हो रहा है, और 21 21 कितना होता है सर? 441। क्या ये 441 के वैल्यू, क्या ये 441 के वैल्यू बराबर 167640 आ गया? हाँ सर, इसका 4 गुना करो, चार एकम चार, चार चौके सोलह, कैरी फॉरवर्ड वन, चार चौके सोलह एकम सत्रह, तो इसका 4 गुना मतलब 40 गुना दिया हुआ है। तो हमें प्रीवियस वाले ट्री का नंबर कैसे मिल जाएगा? 400 इंटू चालीस गुना, मतलब कितना होता है? जीरो जीरो जीरो, चार चौके सोलह, सोलह हज़ार tree. Option number 3 is the correct answer. कहाँ पे है? 3 पे देखो, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Aman and Kapil start Delhi to and Gwalior respectively, starts from Delhi and Gwalior respectively. Delhi से एक जन और ग्वालियर से एक जन स्टार्ट करते हैं towards each other at the same time. They meet at Mathura and take 196 minute and 255 minutes respectively to reach the Gwalior and Delhi. The speed of Aman दिया हुआ है। सर हमें क्या मालूम है? Sir V one upon V two को लिख सकते हैं root under T two upon T one. ये क्यों होता है, कैसे होता है, मैं लक्ष्य बैच में आपको डिटेल्स में पढ़ाऊंगा। अभी के लिए इतना सोचो, अगर दोनों गाड़ी दोनों तरफ से आ रहा है तो मीट करके जाने के बाद ये मीट करके चल गए और ये मीट करके चल गए, तो मीटिंग के बाद अगर इसको लग रहा है 196 मिनट, इसको लग रहा है 225 मिनट, मतलब इनका वेलोसिटी का रेशियो इनका पलट जाएगा, मतलब इनका रेस्पेक्टिव रेशियो से पलट के उसका रूट हो जाएगा। तो यहाँ से लिख सकता है we one क्या दिया हुआ है सर? 30 किलोमीटर प्रति घंटा, अपॉन we to क्या दिया हुआ है सर? वही तो निकालना है, इक्वल्स टू यहाँ पे कितना हो जाएगा टी टू दो सौ पच्चीस दूसरे को और पहले को एक सौ one ninety six, sorry one ninety six, तो यहाँ से आ जाता है 14 और यहाँ से आ जाता है 15, इधर आ जाता है 30 बटा we to, तो we to का वैल्यू कितना आ जाएगा चौदह दूना अट्ठाईस, तो कहाँ है option number 1 is the correct answer. Okay sir, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। The simple interest on a sum of money for 10 years is rupees 3130. If the principal become 5 times after 5 year, what will be the total interest obtained after 10 year? अच्छा ठीक है, ध्यान से देखना, पहले, पहले केस में हम लोग सॉल्व करते हैं। 3130 है आपका प्रिन-, अ, क्या इंटरेस्ट 10 साल का, तो एक साल का इंटरेस्ट कितना हो जाएगा 313, 5 साल का इंटरेस्ट कितना हो जाएगा पाँच तेरह पाँच पैंसठ, पाँच तीन पंद्रह, तो पंद्रह सौ पैंसठ रुपये। तो पंद्रह सौ पैंसठ रुपये अगर हो रहा है तो प्रिंसिपल बिकम्स 5 टाइम्स, इसके बाद प्रिंसिपल 5 साल में 5 गुना हो जाता है, तो इंटू 5 करता है तो पाँच पाँच पच्चीस, पाँच दो, पाँच छः तीस, दो बत्तीस, कैरी फॉरवर्ड तीन, पंद्रह पाँच पचहत्तर और तीन सेवेंटी एट, ठीक है। तो सेवन एट टू फाइव आ जा रहा है कितना, सेवन एट टू फाइव आ जा रहा है, प्रिंसिपल पाँच गुना हो गया। अब देखो पहले इंटरेस्ट कितना था पाँच साल का, उसको जोड़ देते तो वन फाइव सिक्स फाइव जोड़ देंगे तो आंसर आ जाएगा। तो छः दो सात एकम आठ अस्सी और इधर आठ पाँच तेरह, कैरी फॉरवर्ड वन, सात एकम आठ एकम नौ, तो nine three nine zero option number three is the correct answer. Okay sir, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। ये एक अलजेब्रा का क्वेश्चन है, ध्यान से देखना। If eleven minus thirteen x upon x equal plus eleven minus thirteen y upon y plus eleven minus thirteen z upon z equals to five दिया हुआ है, then what is the value of one upon x plus one upon y plus one upon z. तो इसको थोड़ा सा थोड़ा सा मतलब फ्री कर देते हैं, तो eleven upon x minus thirteen लिख सकते हैं, plus eleven upon y minus thirteen लिख सकते हैं, plus eleven minus z upon z minus thirteen लिख सकते हैं, हाँ सर लिख सकते हैं, इक्वल्स टू फाइव। तो तेरह तीन उनतालीस, तो उधर चल जा रहा है तो उनतालीस और पाँच कितना होता है, फोर्टी फोर हो जाता है। कब जाके, जब जाके eleven upon one upon x plus one upon y plus one upon z लिख रहा है, ठीक है। तो इलेवन से काट देता है, ग्यारह चौके चौल फोर्टी फोर, तो इसका वैल्यू कितना है, फोर आया, option number four is the correct answer. Okay sir, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। If 2x plus nine upon x equals to nine, then what is the minimum value of x square plus one upon x square? तो इसका मिनिमम वैल्यू निकालना है, ठीक है। ध्यान से देखो, यहाँ से सॉल्व कर देते हैं तो two x square plus nine minus nine x लिख सकते हैं इक्वल्स टू जीरो। तो यहाँ से क्या हो जाएगा sir, two x square minus nine x plus nine equals to zero लिख सकते हैं, नौ दूना अठारह मतलब छः तीन अठारह, तो two x square minus six x minus three x plus nine equals to zero. तो यहाँ से दो फैक्टर आ जा रहा है, क्या आ जा रहा है, एक एक फैक्टर आ जा रहा है sir two x minus three, दूसरा फैक्टर आ रहा है एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो। तो एक्स का वैल्यू आ जा रहा है एक में थ्री और एक में तीन बटा दो। अब मिनिमम कौन से वैल्यू में होगा सर, तीन बटा दो ले लेंगे तो मिनिमम हो जाएगा इसका। तो क्या क्या होता है सर, नौ बटा चार प्लस वन बाई चार बटा नौ, नौ चक्के छत्तीस और ऊपर होता है नाइन्टी एट, नौ नौ एट्टी वन प्लस नौ चार तीन, चार चौके सोलह, तो सोलह और एक कितना होता है सर, सोलह एक सत्रह, आठ एकम नौ, ninety seven upon thirty six is the correct answer, option number two. ठीक है सर, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। If 5x minus y upon 5x plus y equals to 3 upon 7, what is the value of 4x square plus y square plus 4xy upon 2x square 9x square plus 16y square plus 24xy? ठीक है सर, तो चार चौके सोलह, चार तीन बारह, बारह दूना चौबीस, तो ऊपर कितना हो रहा है sir x plus two, two x plus y का होल स्क्वायर और नीचे कितना हो रहा है sir three x plus four y का होल स्क्वायर। ठीक है, तो हमें क्या करना है, इसको थोड़ा सा सॉल्व करने का कोशिश करता है। कैसे सॉल्व करेंगे सर, कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाते हैं। तो ऊपर वाला पोर्शन मतलब न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर मतलब five x minus y plus five x plus y upon denominator क्या हो जाएगा sir, five x minus y minus five x minus y.
Equals to three minus seven upon three plus seven, sorry three plus seven upon three minus seven, ऊपर प्लस नीचे माइनस, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जाता है, वाई वाई हट जाएगा, यहाँ से क्या होता है सर एक्स एक्स हट जाएगा, तो ऊपर होता है सर टेन एक्स माइनस नीचे टू वाई, ठीक है। इधर कितना होता है सर सात तीन दस अपॉन माइनस फोर, ठीक है, दोनों का माइनस हटा देता है तो यहाँ से कितना आ जाएगा दस दस कट गया, दस दस कट गया, दो दूना चार, तो एक्स अपॉन वाई के वैल्यू आ गया एक बटा दो, मतलब एक्स का वैल्यू अगर के ले ले तो वाई का वैल्यू कितना हो जाना टू के, तो यहाँ से कितना होता है सर फोर के प्लस के मतलब फाइव के अपॉन यहाँ से क्या होता है सर थ्री के, थ्री के प्लस चार दूना एट के, तो आठ तीन ग्यारह इसका होल स्क्वायर, मतलब ऊपर हो रहा है पाँच पाँच पच्चीस अपॉन आठ तीन ग्यारह मतलब एक सौ इक्कीस, तो पच्चीस अपॉन एक सौ इक्कीस आ रहा है। सही किए या फिर गलत हो गया सर? गलत हो गया, ध्यान से देखो आप लोग, ठीक है। यहाँ पे क्या दिया हुआ sir four x square plus y square plus four x y था, और नीचे क्या था sir nine x square plus sixteen y square plus four twenty four x y था, इसका वैल्यू यही आना चाहिए। अब देखो आंसर क्यों नहीं आया, तो क्योंकि हमने क्वेश्चन में थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक कर दिए थे। क्या प्रिंटिंग मिस्टेक किए थे सर? इसको माइनस होना चाहिए था, प्रिंटिंग मिस्टेक ये हुआ था। तो यहाँ से अगर माइनस हो जा रहा तो कितना आता है sir two x minus two x plus y का होल स्क्वायर, मतलब क्या होता है sir two x minus y का होल स्क्वायर आ जाता, और नीचे कितना आता, नीचे आता sir three x plus four y, ठीक है। ध्यान से देखो हम लोगों को कितना मिला सर टू एक्स का value two k minus two k upon कुछ भी हो जाए तो ऊपर वाला जीरो आ जा रहा है, मतलब जीरो आंसर आ जाता, ठीक है। तो ये माइनस था क्वेश्चन में, मैंने यहाँ पे गलती से प्रिंटिंग मिस्टेक करके प्लस कर दिए थे। अगर प्लस होता तो कितना आता सर चार पाँच चार एक पाँच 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 पच्चीस आठ तीन ग्यारह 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 एक सौ इक्कीस होता है, एक सौ बारह कहाँ से होता है वन ट्वेंटी वन, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। If x plus y का whole square equals to x y plus one then x cube minus y cube क्या हो जाएगा सर? सर यहाँ से लिख सकते हैं x square plus x y plus two x y plus y square minus x y minus one equals to zero. तो यहाँ से आता है x, x square plus x y plus y square बराबर कितना आता है सर वन ही आता है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा sir x minus y into x square plus x y plus y square बराबर कितना होगा सर वन दिया हुआ है। तो यहाँ से एक्स माइनस वाई का वैल्यू कितना आ जाएगा सर वन ही आएगा। तो वही तो निकालना था एक्स माइनस वाई का value, find the value of x minus y. तो कितना आ गया वन आ गया, option number one is the correct answer. चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। एक लाजवाब गजब क्वेश्चन दिया हुआ है। If the triangle, if the in the figure P Q R S, P Q R S दिया हुआ है, एक फिगर है स्क्वायर है जहाँ पे S R T S T R sorry S S R T is an equilateral triangle, ये इक्विलैटरल ट्रायंगल है, ठीक है। What is the value of angle S O R, angle S O R इसका वैल्यू निकालना है, ठीक है। क्या ये कोई बात हुआ? नहीं सर बात नहीं हुआ। तो क्या हुआ? अच्छा ठीक है सर, नॉर्मली देखो ना टी एस आर का वैल्यू दिया हुआ है आपके पास साठ डिग्री, एंड ध्यान से देखो क्यू एस आर का वैल्यू दिया हुआ है सर कितना सर 45 डिग्री, क्यों? क्योंकि एक स्क्वायर है, स्क्वायर का डायगोनल कितना होता है सर 48 50 डिग्री में होता है।
इसका वैल्यू कितना है सर? पंद्रह डिग्री। ध्यान से देखो, इसका वैल्यू कितना है? साठ डिग्री है, क्योंकि ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल, तो पंद्रह और साठ कितना होता है सर? सेवेंटी फाइव आ गया। तो ये वाला कितना हो जाएगा सर? वन एट्टी डिग्री माइनस हमें क्या निकालना था सर? ये वाला निकालना था, तो हम लोग क्यों निकाल रहे हैं? तो ये external angle of the triangle, तो sixty five degree plus sixty degree plus fifteen degree कितना होता है? सेवेंटी फाइव आ जाएगा। ऑप्शन कहाँ है? Option number four is the correct answer. Okay sir, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। A B C D is a parallelogram. आपको एक पैरेललोग्राम दिया हुआ है जहाँ पे ए बी सात सेंटीमीटर दिया हुआ है, बी सी नौ सेंटीमीटर दिया हुआ है एंड ए सी आठ सेंटीमीटर दिया हुआ है। What is the length of the other diagonal, मतलब पैरेललोग्राम ऐसे दिया हुआ है जिसका ए बी सी डी हम लोग नाम ले लेते हैं ए बी सी डी। तो ए बी का वैल्यू कितना दिया हुआ है सर? सात सेंटीमीटर। बी सी का वैल्यू क्या दिया हुआ है? नौ सेंटीमीटर एंड ए सी का वैल्यू दिया हुआ है आपको कितना? आठ सेंटीमीटर। ठीक है, ध्यान से सोचना, दूसरा डायगोनल का फॉर्मूला क्या होता है? अगर हम लोग ए ले लेते हैं सात, बी ले लेते हैं नौ एंड डी वन ले लेते हैं आठ सेंटीमीटर फॉर ए पैरेललोग्राम, इसका फॉर्मूला होता है डी टू बराबर root under two A square plus two B square minus D one square. मतलब क्या हुआ sir? D one square plus D two square बराबर क्या होता है? Two A square plus two B square. ठीक है, तो ये फॉर्मेट होता है। तो हम लोग क्या किए, इसको सॉल्व करते हैं। उनचास और दो नाइन्टी एट प्लस नौ नौ इक्यासी और दो कितना होता है? एक सौ बासठ माइनस आठ आठ चौंसठ, तो कितना होता है सर? इसको हटाते हैं तो कितना हो जाएगा सर? फिर भी नाइन्टी एट आ रहा है, तो root under two root ninety eight, तो टू रूट नाइन्टी मतलब सर टू इंटू नाइन्टी एट, तो टू इंटू नाइन्टी एट आ गया, तो रूट के अंदर मतलब वन नाइन्टी सिक्स आ गया, मतलब चौदह का स्क्वायर आ गया, तो फोर्टी आ गया। तो ध्यान से करो, ख़त्म करो, करो कहानी। तो डी टू के वैल्यू चौदह, option number one is the correct answer. Okay sir, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। How many diagonals are there in octagon? Octagon के डायगोनल्स के नंबर क्या हो जाएगा sir? N square minus three N upon two. ठीक है, मतलब चौंसठ माइनस आठ तीन चौबीस बटा दो, तो कितना होता है सर? चालीस बटा दो, मतलब बीस आ जाएगा। Option number three is the correct answer. ये एक फॉर्मेट होता है N into N minus three upon two, ये भी लिख सकते हो। ठीक है, for the number of the diagonals, जहां पे एन क्या है? Number of the sides. Okay sir, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। A square is inscribed in a quarter circle, एक क्वार्टर सर्कल के अंदर इंस्क्राइब किया गया है such a way that the two adjacent vertices are on the radius are equidistance from the centre. ठीक है, are on two equi are on the adjacent vertices of the radius are equidistance from the center. ठीक है, and other two vertices lie on the circumference. If the side of square is five root two root under five under two centimeter, then what is the radius of the circle? अच्छा ठीक है, नॉर्मली सोचते हैं। एक क्या दिया हुआ है? क्वार्टर सर्कल दिया हुआ है। क्वार्टर सर्कल का मतलब क्या होता है? मतलब एक बटा चार ऑफ ए सर्कल। ठीक है, ये दिया हुआ है।
कैसे हो गया, इसको गोल करो, क्या शेप बना रहे हो, गलत बना दिया, ठीक है। तो सर देख लेते हैं एक बार, नॉर्मली ये ड्रॉ कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग थोड़ा सा इसको पेचीदा तरीके से ड्रॉ कर लेते हैं। हो गया ख़त्म। अब बोला गया कि सेंटर से ये दूरी सेम था एक स्क्वायर का, ये सेंटर से एक स्क्वायर बनाया जाए जिसका दूरी सेम है। ये अगर फार्मूला इवेलुएट आपको पहले ही कर लेना आता है तब जाके ये बहुत आसानी से हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, इसको नाम देते हैं तो ओ ए बी ले लेते हैं और सी डी ई एफ ले लेते हैं, क्या हो जाता है इसका एक स्क्वायर का ले लेते हैं, ठीक है। हम लोगों को क्या दिया हुआ है, हम लोगों को दिया हुआ है देखो सर हर एक side five root under five by two, तो ओ सी एफ, सी एफ बराबर और root under five by two लिख सकते हैं, हाँ ये दिया हुआ है। हमें क्या निकालना है सर, हमें नि-, हम एक चीज़ जानते हैं O F equals to O C है, हमें निकालना क्या पड़ेगा सर, हमें निकालना है रेडियस, मतलब ओ बी का लेंथ निकालना पड़ेगा। तो यहाँ से क्या मिल सकता है सर, ओ एफ का स्क्वायर प्लस ओ सी का square equals to C F का स्क्वायर, यहाँ से हो सकता है, तो पाँच बटा दो आ गया। तो टू यहाँ पे दो एक्स, अगर एक्स ले ले तो two x square, two x square बराबर पाँच बटा दो, तो एक्स स्क्वायर बराबर पाँच बटा चार, तो एक्स बराबर root under five upon two. ये कितना आ गया, कौन सा वाला लेंथ आ गया, ये लेंथ आ गया सी एफ का लेंथ या फिर ओ एफ का लेंथ, सॉरी ओ एफ का लेंथ आ गया, ठीक है। अब बताओ एक ट्रायंगल देखो सी एफ ओ का ये नाइन फोर्टी फाइव डिग्री है, हाँ सर ये फोर्टी फाइव डिग्री तो है। अच्छा एफ सी ई अगर हम लोग ढूंढे या फिर एफ सी नॉर्मली ये अगर जोड़ दिया जाए तो ये भी कितना है सर, 45 डिग्री है, हाँ सर ये भी 45 डिग्री है। तो देखो सर एक चीज़, सी क्यू ये 45 डिग्री होता है क्योंकि सी एक डायगोनल है, तो इसका लेंथ कितना हो जाएगा सर, 45 डिग्री वाले ट्रायंगल में ये अगर root root under five by two है, किसका root under five by two sir, ये, ये वैल्यू अगर root under five by two है, यहाँ पे लिखा ना root under five by two, तो इसका लेंथ क्या हो जाएगा, मतलब सी का लेंथ क्या हो जाएगा, डायगोनल ऑफ द स्क्वायर. ये तो नॉर्मल ही है, कैसे निकाले, ये तो root under five by two है साइड, तो इसका डायगोनल हो जाता है root two into root under five by two, तो रूट फाइव हो जाएगा, तो रूट फाइव आ जाएगा इसका डायगोनल का लेंथ, ये रूट फाइव है। अब हमें क्या निकालना है सर, ये दोनों जोड़ देते हैं, ध्यान से देखो ये दोनों जोड़ दिए, कौन सा कौन सा लेंथ जोड़ दिए सर, ये दोनों जोड़ दिए, देखो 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 बाबू आ गया, ये दोनों जोड़ दिए, ठीक है। ये दोनों जैसे ही जोड़े ये 90 डिग्री वाला ट्रायंगल हो गया, इसका लेंथ आ गया रूट फाइव, इसका लेंथ आ गया root, root under five upon two, तो हाइपोटेन्यूज बराबर इसका रेडियस, तो ओ ई बराबर इसका रेडियस आ जाएगा। तो ओ ई का स्क्वायर क्या होता है, रूट अंडर ओ ई का स्क्वायर ले लेते हैं, ओ ई का square equals to sir O C का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर, ठीक है। तो ओ सी का स्क्वायर कितना आया सर? सर ओ सी बराबर आपका आ गया था कहाँ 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 कहाँ, रूट फाइव अपन टू, तो पाँच बटा चार प्लस सी बराबर कितना आया, रूट फाइव आया तो पाँच आया था, तो यहाँ से कितना आ रहा है सर, पाँच चौके बीस और पच्चीस बटा चार, तो सी ओ सी क्या आया पाँच बटा दो, कहाँ है ढाई, option number two is the correct answer. ठीक है, ये बहुत ही अच्छा सा सवाल था। ठीक है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक सेमी सर्कल में या फिर क्वार्टर सर्कल में अगर एक स्क्वायर बिठाया जाए किसके अनुसार, जिसका ये डिस्टेंस सेम होता है उसके अनुसार होता है, और एक स्क्वायर बिठाने के लिए बोला जाता है जो कि एक साइड के ऊपर होता है, ये भी बोला जाता है। ठीक है, हम लोग सबका अगर सीख लेंगे लक्ष्य बैच में, अगर आपको जानना है तो लक्ष्य बैच के लिए कमेंट करो कमेंट सेक्शन में, मैं आपको करवा दूंगा जियोमेट्री का वाला पूरा एकदम डिटेल्स में। ठीक है, धीरे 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 पूरा क्लास आ जाएगा। आपका GROUP-D का EXAM होने वाला है जल्द से जल्द, ज़्यादा देरी भी नहीं है, सेट खत्म होते जा रहा है और आप प्रैक्टिस करते जाओ। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Sec square theta plus tan square theta equals to five by three, then what is the value of tan square theta. ये बहुत ही आसान सा सवाल है। Sec square theta minus tan square theta क्या हो जाता है sir, sec square theta equals to one plus tan square theta, तो वन आ जाएगा, और sec square theta plus tan square theta क्या आ जाता है सर, फाइव बाई थ्री आ जाता है। तो हम लोग एक काम करते हैं, इसको माइनस कर लेते हैं, तो minus two tan square theta बराबर equals to one minus five upon three, मतलब माइनस टू बाई थ्री। अब टेन स्क्वायर थीटा बराबर कितना आ गया सर, टेन स्क्वायर थीटा बराबर एक बटा तीन आ गया, तो tan theta tan square theta बराबर एक बटा तीन, एक बटा तीन कहाँ है सर, वन अपॉन रूट थ्री क्यों दिया सर, थीटा के what is the value of theta होना चाहिए, टेन स्क्वायर थीटा नहीं, what is the value of theta, या फिर टेन थीटा बोल सकते हो, टेन थीटा बोल सकते हो, टेन स्क्वायर थीटा नहीं होगा। देखो यहाँ पे सब में रूट दिया हुआ है, टेन स्क्वायर थीटा कितना आया, रूट थोड़ी ना आया, नहीं सर, टेन स्क्वायर थीटा का वैल्यू कितना आया सर, टेन स्क्वायर थीटा का वैल्यू वन अपॉन थ्री आ रहा है, कुछ गलत किए नहीं, कुछ नहीं गलत हुआ। अब देखो ध्यान से देखना, sec square theta plus tan square theta equals to कितना आ रहा है सर, इस sec square theta minus tan square theta equals to sir यहाँ पे दिया हुआ वन आ रहा है। हमें क्या निकालना है, हमें टेन थीटा निकालना है, टेन, टेन स्क्वायर थीटा निकालना है, ठीक है, या फिर टेन टू थीटा भी बोल सकते हो, टेन टू थीटा निकालना है, तो यहाँ से टेन टू थीटा निकल जाएगा, हाँ सर टेन टू थीटा निकल जाएगा, ये गलत था, स्क्वायर नहीं होगा, टू थीटा होना चाहिए था, ठीक है। तो टेन स्क्वायर थीटा बराबर वन अपॉन थ्री, तो टेन थीटा बराबर कितना आ जाएगा वन अपॉन रूट थ्री, तो थीटा का वैल्यू कितना आया सर थर्टी डिग्री, थर्टी डिग्री बराबर टेन टू थीटा मतलब सर सिक्सटी डिग्री हो जाएगा, तो टेन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू कितना आता है सर रूट थ्री आ जाएगा, रूट थ्री मतलब कौन सा वाला ऑप्शन है, option number two is the correct answer, ये बाई होना चाहिए था, ठीक है सर। हम लोग यहाँ पे क्या होता है सीक्वेंस में इसको स्क्वायर करते हैं, ये टू रहता है, स्क्वायर करना पड़ता है, फिर स्क्वायर करते करते ये भी फ्लो में स्क्वायर बना दिया गया है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हम लोग एकदम बाजीगर के तरह तरीके से हम लोग ये क्वेश्चन करेंगे। A tower is broken at a point P above the ground, The top of the tower makes an angle 60 degree with the ground Q. From the another point R on the opposite side of Q, angle of the elevation of the point P is 30 degree. If QR equals to 180 meter, then what is the total height of the tower? ध्यान से देखो, हमें क्या बोला गया, हमें बोला गया एक टावर बीच में से टूट गया, ये टावर बड़ा था, यहाँ से तोड़ दिए और तोड़ के नीचे गिरा। नीचे गिरने पर the top of the tower makes an angle 60 degree with Q, तो ये 60 डिग्री होता है, ठीक है। पॉइंट कहाँ पे ब्रेक हुआ था, पी से, तो जहाँ से आर, ये क्यू, सॉरी ये क्यू पॉइंट से हम लोगों को कितना मिला, 60 डिग्री वाला। अब ध्यान से देखो, from the another point R on the opposite side, R से side of Q angle of elevation of the point P, तो पी के एंगल ऑफ एलिवेशन यहाँ पे दिख रहा है 30 डिग्री, तो ये पी यहाँ से लिया, ये आर से लिया, तो ये ओ पॉइंट ले लेते हैं। हमें क्यू आर के वैल्यू या फिर ए पॉइंट ले लो, तो क्यू आर के वैल्यू कितना दिया हुआ है, क्यू आर बराबर हमें 180 दिया हुआ है, तो हमें ए पी निकालना है, what is the length of the tower, मतलब A P plus P Q निकालना है, ठीक है। ये बहुत ही आसान है, देखो ध्यान से, अगर ये 180 है, अगर ये एक्स ले लेते हैं तो ये 180 माइनस एक्स लिख सकते हैं, हाँ सर। ये लेंथ हम लोग कॉमन कर देते हैं, दोनों केस में ये लेंथ हम लोग कॉमन करके इक्वेट करके एक्स को निकाल लेते हैं। कैसे सर, 60 के ऑपोजिट वाला साइड क्या हो जाएगा सर, एक्स रूट थ्री। अब 30 के ऑपोजिट वाला साइड क्या हो जाएगा सर, 180 minus x upon root three. ये तो पता है आपको, क्यों, क्योंकि बेस के अनुसार होता है 180 eighty minus x upon root three. Thirty sixty वाला ट्रायंगल तो आपको मैंने बहुत बार सिखाया बाबू, ये मत किया करो कि आपको ये नहीं आता है, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा सर, एक्स रूट थ्री एक ही हाइट पे टूटा था, बराबर one eighty minus x upon root three. तो यहाँ से कितना हो गया सर, रूट थ्री से गुना कर देते तो थ्री एक्स प्लस वन मतलब फोर एक्स बराबर वन एट्टी। तो एक्स का वैल्यू कितना आया, वन एट्टी बटा फोर, तो चार चौके सोलह, चार, सोलह चार पाँच बीस, तो पैंतालीस आया। तो एक्स का वैल्यू पैंतालीस आया, तो ये मतलब कितना हो जाएगा, ये एक्स रूट थ्री, तो फोर्टी फाइव रूट थ्री ये आ गया आपका टावर का लेंथ। अगर ये 45 है तो हमें क्या मालूम है, 30 का अपोजिट वाला साइड जो होगा 90 का अपोजिट वाला साइड उसका दुगना होगा, तो 45 इंटू टू मतलब 90 प्लस 90, तो टोटल टावर का लेंथ आ गया 45 कॉमन ले लेते तो root three plus forty five two ज़ार ninety, option number four is the correct answer. Okay sir, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। If sin theta plus five sin theta, ये थीटा था, sin theta plus five sin theta equals to three theta, then what is the value of theta. Sir हमें क्या मालूम है, sin c plus sin d, two sin c plus d by two into cos c minus d by two, तो two sin c plus d by two मतलब five plus six three theta, six theta upon two into cos five theta minus theta upon two बराबर साइन थ्री थीटा। सर क्या ये साइन थ्री थीटा आ रहा है, हाँ सर ये दोनों कट गया, अगर ये दोनों कट गया तो two cos four theta upon two मतलब टू थीटा के वैल्यू कितना आया वन, तो कॉस टू थीटा के वैल्यू कितना आया सर वन अपॉन टू। का किस में एंगल में आता है, सिक्सटी डिग्री में आता है, कॉस सिक्सटी डिग्री में, तो थीटा के वैल्यू कितना आ गया थर्टी डिग्री, तो थीटा बराबर thirty degree, option number one is the correct answer. ठीक है, ये ट्रिग्नोमेट्री का स्टेप बाय स्टेप का फॉर्मूला है और कुछ नहीं है, और कोई अप्लाई करना नहीं पड़ता। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
ध्यान से देखना, एक डायरेक्शनल क्वेश्चन दिया हुआ है, टेबल दिया हुआ है, जहाँ पे कॉस्ट दिया हुआ है, रेवेन्यू जनरेट हुआ एक्स वाई जेड के द्वारा for the period of eight year, आठ साल में दिया हुआ है, year one, year two, year three, year four, year five, year six, year seven, year eight, ऐसा करके दिया हुआ है, ठीक है। अब देखो क्या दिया हुआ है, cost of the revenue was given by, अच्छा यहाँ पे प्रिंटिंग मिस्टेक हुआ है, कितना करोड़ होगा सर, ये गलत दिया हुआ है तो कुछ तो गलत है, ठीक है। तो हम लोग एक काम कर लेते हैं, अच्छा देख लेते हैं normally, how much tax was paid by X Y Z limited, तो X Y Z limited in the year of seven, तो सेवन साल में कितना टैक्स पे किया गया, हमें रेवेन्यू कितना हुआ सर, सोलह सौ रेवेन्यू हुआ, कॉस्ट कितना गया बारह सौ चालीस गया, सोलह सौ रेवेन्यू हुआ बारह सौ चालीस गया, तो कितना आ, देख लेते हैं, तो कितना माइनस करते हैं, तो सोलह सौ माइनस बारह सौ मतलब कितना हुआ सर, सर बारह सौ चालीस, सॉरी बारह सौ चालीस मतलब तीन सौ साठ हुआ, तीन सौ सात थाउजेंड करोड़ रेवेन्यू जनरेट हुआ। इसका तैंतीस परसेंट होता है टैक्स, यहाँ पे टैक्स निकालना था तो इसका तैंतीस परसेंट निकाल लेते तो कितना आ जाता सर, देख लेते हैं, इसका तैंतीस परसेंट निकालना था तो हमें कितना मिल जाएगा, into thirty three upon hundred कर लेते हैं, तो ये जीरो जीरो कट गया, तो दस नीचे रहता है, ऊपर छत्तीस तीन छः तीन अठारह, कैरी फोर वन तीन तीन नौ एक दस, एक सौ आठ, एक सौ आठ आ जा रहा है, तो वन वन एट एट आ जा रहा है अपॉन टेन मतलब एक सौ अठारह दशमलव आठ, option number three is the correct answer, ठीक है। ये डेटा अभी नॉर्मली छोड़ो, रुपीज़ ये करोड़ में है, जीरो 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 इतना जीरो करोड़, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। यहाँ पे फिर से डायरेक्शनल क्वेश्चन दिया हुआ है, उसी क्वेश्चन को which of the following is not is correct about the profit या after tax for year Y two, Y six and Y eight. हमें क्या निकालना है sir, Y two, Y six and Y eight. तो वाई टू का कितना हो जाएगा सर, वाई टू का कहाँ है दिया हुआ है, वाई टू का प्रॉफिट आफ्टर गिविंग क्या सर, आफ्टर गिविंग आपका टैक्स। तो यहाँ से रेवेन्यू और कॉस्ट में प्रॉफिट कितना होता है सर, रेवेन्यू और कॉस्ट में खर्चा निकालते हो वाई टू में कितना आता है सर, वाई टू में आता है ग्यारह सौ माइनस आठ सौ पचास मतलब पचास हो रहा है, आठ तीन ग्यारह मतलब दो सौ पचास आता है, दो सौ पचास करोड़। एक सेकंड के लिए आप थोड़ा सा एक, अच्छा इसका कितना परसेंट होगा सर, बाईस परसेंट यहाँ पे टैक्स जाता है, मतलब सर सेवेंटी सात दो नौ, सेवेंटी एट परसेंट आपका रेट रेवेन्यू यहाँ पे कितना होता है सर, सेवेंटी एट परसेंट प्रॉफिट होता है, तो सेवेंटी एट अपॉन हंड्रेड कर लेता तो कितना जीरो कट गया, जीरो को छोड़ देते तो पच्चीस चौके सौ होता है, तो चार से कटेंगे चार एकम चार, चार आठ बत्तीस, चार नौ छत्तीस दशमलव चार पाँच बीस, ठीक है। तो वन नाइन्टी फाइव आता है पहले केस में, वाई टू के वैल्यू वन नाइन्टी फाइव आया, वाई टू के वैल्यू इसका वैल्यू आया वन नाइन्टी फाइव लिख लेते हैं। सर वाई सिक्स निकालना है तो वाई सिक्स का कितना, पंद्रह सौ माइनस बारह सौ मतलब तीस तेरह तीन सौ, तो तीन सौ के तीस प्रतिशत मतलब तीन तीन नौ नाइन्टी, तीन सौ के तीस प्रतिशत मतलब नाइन्टी होता है, तो नाइन्टी को हटा देते हैं तो कितना होता है सर, दो सौ सत, दो सौ तीस, सॉरी दो सौ दस, सॉरी दो सौ दस आ रहा है, तो वाई सिक्स का वैल्यू आ जा रहा है दो सौ दस, ठीक है। तो पहला वाला ऑप्शन तो कट जाएगा, तो दोनों का सेम नहीं है। और फिर से क्या आया, वाई एट निकालना, तो कितना अठारह सौ पचास चौदह सौ मतलब चार सौ पचास, तो चार सौ पचास के पंद्रह प्रतिशत, चार सौ पचास के पंद्रह प्रतिशत निकाले तो कितना आता है सर, पंद्रह इंटू अपन हंड्रेड, तो ये जीरो जीरो कट गया, पाँच तीन पंद्रह, पाँच दूना दस, तो पैंतालीस तीन चार तीन बारह, पाँच तीन पंद्रह, तो एक सौ पैंतीस अपन दो, दो छक्के बारह, दो सात चौदह दशमलव पाँच, तो सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव आ रहा है इसमें, ठीक है। ये घटाना है 450 से, तो 450 से घटाएंगे 67.5 तो कितना आता है पॉइंट फाइव, सात एकम आठ दो दस, छः एकम सात, सात छः पंद्रह, सॉरी सात आठ सात पंद्रह, तो आठ सात पंद्रह एक आ गया, तो तीन सौ three eighty two point five, तो ये वाई एट आया। तो सबसे ज़्यादा कौन सा है, वाई एट है, उसके बाद वाई सिक्स है, उसके बाद वाई टू है, तो option number three is the correct answer. क्या बोला गया था कि आपको क्या निकालना है, आफ्टर रेवेन्यू जनरेशन के बाद, ठीक है, छः से कितना आता सर, गलत किए थे, सिक्सटी सेवन फोर फिफ्टी से निकाले तो कितना आता थ्री एटी टू पॉइंट फाइव, ठीक है। तो यहाँ से क्या बोला गया था कि रेवेन्यू जो जनरेट हो रहा है, देखो आफ्टर टैक्स, तो टैक्स कितना, रेवेन्यू के जो प्रॉफिट के, आपका जो प्रॉफिट होता है उसके ऊपर आप टैक्स दोगे ना, तो टैक्स निकाल के बाकी वाले परसेंट को हम लोग हिसाब कर रहे थे। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। इस सेट में बहुत ही लेंदी लेंदी क्वेश्चन धीरे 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 हम लोगों को मिलते लगा है। कैसे दिया हुआ है देखो सर, आठ साल का how many distinct value of yearly profit are there, हर एक साल का हमें निकालना है, ठीक है। हम लोगों ने क्या क्या distinct profit, sir how many distinct value of yearly profit, तो यहाँ से कितना होता है सर छः सौ, आठ सौ से छः सौ निकाले तो कितना आता है सर दो सौ आता है, इसमें दो सौ आया, फिर इसमें कितना आया सर दो सौ पचास आ रहा है, इसमें कितना नौ तीन बारह सौ आया, इसमें कितना आया सर नौ चार नौ तीन बारह मतलब दो सौ पचास आ रहा है सर, इसमें कितना आया सर यहाँ से आ जा रहा है तीन सौ आ रहा है, इसमें कितना आया तीन सौ आया, इसमें कितना आया दो सौ मतलब चार सौ, तो तीन सौ साठ आ रहा है, इसमें कितना आ रहा है चार सौ, चार सौ अस्सी, चार सौ पचास आ रहा है। डिस्टिंक्ट वैल्यू कौन सा कौन सा आ रहा है देखो, आ, एक आ रहा है दो सौ, दो सौ पचास, तीन सौ, तीन वैल्यू, फिर चार सौ, चार सौ पचास, चार पाँच वैल्यू, तो पाँच वैल्यू डिस्टिंक्ट, पाँच ऐसे वैल्यू आ रहा है। Option number three is the correct answer, ठीक है। अलग अलग वैल्यू कितना आ रहा है, इसमें हिंदी नहीं दिया गया है सर, क्योंकि ये बहुत बड़ा क्वेश्चन था, इसको हिंदी देता तो जगह ही नहीं बचता, इसीलिए हमने हिंदी में ये ट्रांसलेट नहीं किया। आपको बोल दे रहा हूँ। यहाँ पे देखो आपको चार्ट दिया हुआ था, हमने ये चार्ट का प्रयोग ही नहीं किया, ये कर सकते थे। लिखा हुआ है profit for any year equals to revenue minus cost, ये हमें आता है। Profit after tax of any year equals to profit of that year minus tax of that year on the on any year equals to tax rate of the year into profit of the year. मतलब सर यहाँ से प्रॉफिट से टैक्स निकालो, जो प्रॉफिट हो रहा है उसका टैक्स निकालो, माइनस कर दो, खत्म कहानी, ठीक है सर। वही चीज़ हमने अप्लाई कर लिए थे पहले से ही। ओके सर, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। इसमें क्या दिया हुआ है sir, what is the total sum of profit after tax for Y one to Y eight after tax के बाद प्रॉफिट। सर हमने क्या दो तीन साल का निकाल लिए थे? हाँ सर निकाल लिए थे। देखो यहाँ से दो सौ है, दो सौ का बीस प्रतिशत चल गया, मतलब सर दो दूना चालीस चल गया, मतलब एक सौ साठ बचा हुआ है इसमें।
तो इसमें कितना होता है सर? तीन सौ पचास, आठ तीन ग्यारह, दो सौ पचास, दो सौ पचास का बाईस परसेंट मतलब दो सौ पचास इंटू बाईस अपन हंड्रेड, तो पच्चीस चौके सौ होता है, तो चार से काटेंगे तो दो दूना चार, दो पाँच दस, दो ग्यारह बाईस, तो पाँच ग्यारह पचपन चल गए, तो दो सौ पचास से पचपन मतलब एक सौ पचास, वन नाइन्टी फाइव रह जा रहा है, ठीक है। ध्यान से देखो, एक एक करके हम लोग चलेंगे। एक सौ साठ आया, इसमें वन नाइन्टी फाइव आया, क्या निकालना था? What is the total sum of the profit, इसका टोटल निकालना है। तो फिर से वाई थ्री का कितना हुआ सर? नौ तीन बारह सौ, तीन सौ, तीन सौ से बाईस प्रतिशत चल गया, मतलब तीन सौ इंटू एट्टी एट, अच्छा सेवेंटी एट हो जाएगा अपन हंड्रेड, बाईस चल गए ना, तो जीरो जीरो कट गया, तो सात तीन इक्कीस, आठ तीन चौबीस, ठीक है, तो टू थर्टी फोर आ जा रहा है। इसका कितना आया सर? टू थर्टी फोर। ध्यान से लिखते जाते हैं, एक सौ साठ आया, एक सौ नाइन्टी फाइव आया, टू थर्टी फोर आ गया इसका। और इसका कितना हो जाएगा सर? नौ सौ पचास मतलब नौ तीन बारह, दो सौ पचास, ढाई सौ के, ढाई सौ के पच्चीस प्रतिशत अब होता है, पच्चीस चौके सौ, तो पच्चीस चौके सौ आया, तो इसको सेवेंटी फाइव परसेंट निकालते हैं, तो पच्चीस या पचहत्तर, तीन बटा चार, तो चार छः के चौबीस, एक चार दूना आठ दशमलव पाँच, तो बासठ दशमलव पाँच से तीन गुना करता है तो छः तीन अठारह, तीन दूना छः, पाँच तीन पंद्रह, छः तीन अठारह, तीन दूना छः, पाँच तीन पंद्रह, one eighty seven point five आ जा रहा है इसका, तो ये लिख लेते हैं one eighty seven point five पाँच चार साल में। फिर से इसका कितना आता है सर? तेरह सौ पचास मतलब तीन सौ आ रहा है, तीन सौ के तीस प्रतिशत, तीन तीन नौ सौ, सॉरी नाइन्टी, तो दो सौ दस आ जा रहा है इसका, ठीक है। ये कैलकुलेशन आप अगर जितना जल्दी कर पाओगे उतना जल्दी आपके लिए आसान है। तो one eighty seven point five था, ये one eighty seven point five था, ठीक है। तो यहाँ से कितना आ जा रहा है? यहाँ से आ जा रहा है दो सौ दस आ जा रहा है, ठीक है, दो सौ दस आ गया। फिर वाई सिक्स का निकालते हैं सर बारह सौ और तीन सौ, इसका डिफरेंस कितना है? तीन सौ, तीन सौ के तीस प्रतिशत, फिर से एक ही आया सर, फिर से दो सौ दस आ गया, फिर से दो सौ दस आ गया इसका। अच्छा उसके बाद कितना आया सर? बारह सौ चालीस, छः सौ, छः सौ मतलब तीन सौ चालीस, तीन सौ साठ आ रहा है, तीन सौ साठ का तैंतीस प्रतिशत कितना होता है? तैंतीस अपन सौ, तो ये कट गया, तो तैंतीस कितना होता है? छः तीन अठारह, कैरी फॉरवर्ड वन, छः तीन अठारह, तो कितना होता है? सही ये छाछठ प्रतिशत निकाल लेते तो खत्म कहानी हो जाएगा। तो छः छः छत्तीस, कैरी फॉरवर्ड तीन, छः तीन अठारह, उन्नीस तीन अठारह तीन इक्कीस, ठीक है, दो सौ सोलह आ रहा है, दो सौ सोलह इंटू ग्यारह करेंगे तो छः छः कम सात, दो एक कम तीन, दो, two three seven two upon ten मतलब two thirty seven point six, two thirty seven point six आ रहा है, ठीक है। उसके बाद और क्या हो जाएगा, इसका आता है, देखो चार सौ पचास आ रहा है, चार सौ पचास का पंद्रह प्रतिशत कितना होता है, चार सौ पचास इंटू पंद्रह अपन सौ, तो कितना होता है, कट गया कट गया, पाँच तीन पंद्रह, पाँच दूना सौ, तो पैंतालीस तीन कितना होता है सर, एक सौ पैंतीस, चार तीन बारह, पाँच तीन पंद्रह, एक सौ पैंतीस अपन दो कितना होता है, दो छक्के बारह, दो सात चौदह दशमलव पाँच, तो सड़सठ दशमलव पाँच यहाँ से हटाते हैं तो कितना होता है, पॉइंट फाइव आ गया, सात एकम आठ दो दस, अच्छा कितना है, छः एकम सात, सात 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 छः पंद्रह, आठ सात पंद्रह होता है सर, तो तीन सौ three eighty two point five आया। ये पिछला चार्ट में ही आया था, अगर आप लिख के सही से रखते तो इसको ज़रूरत नहीं था। थ्री एटी टू पॉइंट फाइव तो जोड़ते हैं तो पाँच पाँच दस छः ग्यारह, एक आना चाहिए, तो पाँच पाँच दस छः सोलह, छः आना चाहिए लास्ट में, तो छः आया ऑप्शन नंबर वन में, और जोड़ना ही नहीं है, ठीक है।
और, और किसी में छः था सर? देखो ध्यान से करो सर, और किसी में छः था नहीं था, तो क्या क्या आया पॉइंट आप ध्यान से देखो। पहला आया 160 आया, फिर दूसरे आया 195 आया, फिर तीसरे में 234 आया, फिर चौथे में क्या आया 187.5 आया, उसके बाद क्या आया सर 210 आया, 210 आया, उसके बाद कोई मिस कर गए सर, उसके बाद आया 237.6 सर ये चेक कर लेते हैं एक बार, यहाँ से कितना आया था सर, ये कौन सा वाला, नौ नौवा वाला, सातवां वाला, तो सातवां वाला कितना आ रहा है सर 360, 360 में से क्या हो जा रहा है सर, सर 360 में तैंतीस, छः तीन नौ, सिक्सटी सेवन करना था, सॉरी गलत कर दिए यहाँ पे, ठीक है, थोड़ा सा गलती, पूरा एकदम दो नंबर आपके चल गए। देखो ध्यान से, यहाँ से कितना आया, यहाँ से आ रहा है आपका 360, 360 का 33% जाता है, मतलब तैंतीस अपॉन सौ, ठीक है, तो तैंतीस अपॉन सौ मतलब जीरो कट गया, जीरो कट गया, तो कितना होता है सर दस नीचे रहता है, तो छः तीन अठारह कैरी फॉरवर्ड वन, छः तीन अठारह, तीन तीन नौ एकम दस, एक सौ आठ, एक सौ आठ, तो कितना होता है सर ये आठ आठ एक एक, ठीक है, ग्यारह सौ एटी एट, तो ये पॉइंट है, तो इसको माइनस करते हैं किसके, 360 से, तो पॉइंट टू आ रहा है, पॉइंट टू आठ एकम नौ एकम दस, एक आ गया चार, तो two forty one point two, तो two thirty seven point six नहीं होगा, two forty one point two. देखो जोड़ते हैं पाँच पाँच दस और दो बारह आएगा, कौन सा वाले में दो है, दो में दो है, ओ गलत, तो देखो दो आ गया फिर से एक आया, तो पाँच एकम छः चार दस सत्रह, सत्रह सत्रह एकम अठारह, आठ कैरी फॉरवर्ड वन आया, ठीक है, तो नौ छः पंद्रह एकम सोलह, सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस और आठ कितना होता है सर, उन्नीस और आठ सत्ताईस एकम अट्ठाईस उनतीस, उनतीस चार तैंतीस, तैंतीस और इधर आठ हो रहा है, ठीक है, इधर आठ हो रहा है। हमने क्या किया, दो एकम तीन, तीन सात दस, दस चार चौदह, चौदह पाँच, चौदह और पाँच, पाँच चार नौ, उन्नीस, उन्नीस और एकम बीस, ये ज़ीरो होना चाहिए था सर, सर ज़ीरो होगा, ये ज़ीरो होगा और दो आया, दो आया तो क्या हुआ, देखो आठ चार बारह एकम तेरह चौदह, चौदह और आठ कितना होता है, आठ चार बाईस, बाईस और तीन पच्चीस, पच्चीस और नौ कितना होता है सर, पच्चीस और नौ छत्तीस, सॉरी चौंतीस, चौंतीस और छः चालीस, चालीस और दो बयालीस, फोर्टी टू आया, चार आया कैरी फॉरवर्ड, चार एकम पाँच एकम छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, वन एट टू जीरो। ये चार्ट सही में ये बहुत ही ज़्यादा था, बहुत ही बड़ा था, बहुत ही लेंदी था, ऑप्शन नंबर थ्री। देखो मेरा ही दो बार गलत होते होते रह गया, ठीक है, तो one eight two zero point two, ठीक है सर। तो ये लास्ट वाला क्वेश्चन था। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class. अच्छे से प्रैक्टिस करो, कैलकुलेशन ज़्यादा जल्दी करोगे तो उतना अच्छा है।